पीएम मोदी गुजरात दौरे पर आज पंचमहल में पावागढ़ में महाकाली मंदिर पहुंचे। पीएम हाथों में ध्वजा लेकर महाकाली मंदिर पहुंचे। शिखर खंडित होने के 500 साल बाद ये पहला मौका है जब मंदिर पर ध्वजा लहराई गई। पीएम मोदी ने मंदिर पर ध्वजा लहराई। महमूद बेगड़ा ने जब चढ़ाई की थी तब मंदिर का शिखर खंडित हुआ था और तब से लेकर अब तक मंदिर पर ध्वजा नहीं थी। इसके बाद मंदिर का नवनिर्माण हुआ और शिखर को सोने से बनाया गया। अब पीएम मोदी के हाथों ध्वजा लगाई गई है। महाकाली मंदिर के कार्यक्रम के बाद पीएम मोदी पावागढ़ में ही विरासत बन जाएंगे, जहां 11 साल पहले उन्होंने एक पौधा भी लगाया था। इसके बाद पीएम मोदी वडोदरा में अलग-अलग विकास कार्यों का भूमि पूजन, लोकार्पण करेंगे। साथ ही एक लाख इकतालीस हजार परिवारों को घर की भी सौगात देंगे। ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर देखिए। मां का आशीर्वाद लेते हुए आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां अपने सवे साल में प्रवेश कर चुकी हैं, यानी कि 100 साल की हो चुकी हैं। वहीं दूसरी तस्वीर ये मंदिर की है, महाकाली मंदिर की। और पहले तस्वीर की खास बात यह है कि अक्सर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाता अपनी मां के साथ यूं ही दिखाया जाता है और अपनी मां के जन्मदिन के मौके पर आज महिलाओं को खास सौगात भी देने वाले हैं पीएम मोदी।
कि महाराष्ट्र की पुणे पुलिस संतोष जाधव और नवनाथ सूर्यवंशी को गिरफ्तार कर चुकी है।